सलमान खान ने पहली बार लॉरेंस बिश्नोई पर अपनी चुप्पी तोड़ी है। जान से मारने की धमकी मिलने के बाद सलमान ने बहुत बड़ी बात कह दी। धमकी मिलने के बाद पुलिस इस मामले पे सख्ती से जांच कर रही है और अब इसे लेकर सलमान खान से कुछ सवाल किए गए, जिसमें उनसे पूछा गया कि क्या उनका किसी भी तरह से गैंगस्टर गोल्डी बरार और गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई से ताल्लुक है, जिस पर सलमान खान ने पुलिस को जवाब देते हुए कहा, मैं गोल्डी बरार को नहीं जानता, मैं साल 2018 से लॉरेंस बिश्नोई को जानता हूँ, वो भी पिछले कुछ साल के केस के बदौलत, क्योंकि तब उसने मुझे जान से मारने की धमकी दी थी। जितना उसके बारे में लोग जानते हैं उतना मैं ही जानता हूँ। इसके बाद सलमान से पूछा गया कि क्या उन्हें धमकी भरे कॉल या मैसेज आए थे। इस पर सलमान ने कहा कि उनके साथ ऐसा कुछ नहीं हुआ। पिछले कुछ दिनों में उनकी किसी के साथ बहस भी नहीं हुई, ना कोई कॉल आया, ना कोई धमकी भरा मैसेज। धमकी भरे खत के बारे में बात करते हुए सलमान खान ने कहा कि धमकी भरा खत मेरे पिता को मिला था और हाँ, ये तब मिला जब वो सुबह वॉक पर गए थे। ऐसे में मेरे पास किसी पर शक करने के लिए कुछ है भी नहीं। सलमान के पिता यानी सलीम खान को शनिवार की सुबह धमकी भरा खत मिला था, जिस पर लिखा था कि उनका हाल भी सिद्धू मूसेवाला की तरह कर देंगे। फिलहाल तो सलमान इस वक्त हैदराबाद में है और उनकी सिक्योरिटी को दुगना कर दिया गया है। लेकिन आपका इस बारे में क्या कहना है हमें कमेंट्स में बताइए। इस वीडियो को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए Friday Films को।